मैं प्रवीण मेहता बॉम्बे से आया हूँ। प्रोफेशन में मेरा एक्टिंग का सिलसिला चालू है। मैंने अभी 2 ड्रामा किया है और मेरी लास्ट एक नई पहचान सीरियल भी आई थी। एक्टिंग में रेगुलर मुझे सुनने की बहुत ज़रूरत रहती थी, मगर फिर भी मुझे प्रॉब्लम रेगुलर रहता था। मशीन होने के बावजूद भी मुझे सुनने में काफ़ी कुछ दिक्कत हो रही थी। तो मैंने पेपर में पढ़ा था, यूट्यूब में भी देखा था प्रवीण सुराना जी का नाम, जो अहमदाबाद में है। आज मैं अहमदाबाद आया, मिला प्रवीण जी को, और ट्रीटमेंट के पहले मुझे कोई एग्ज़ाम देना पड़ा था कि मैं कितना सुन सकता हूँ। उनके लिए रेंज मेरी बहुत ही कम थी, मैं बहुत ही कम सुनाई देता था मुझे जो बोलते थे। मगर दवाई डालने के बाद 1 घंटा एक कान में दवाई डाली, दूसरे कान में दूसरा घंटा, वहाँ तक दवाई का बराबर असर हो गने के बाद जब मेरी एग्ज़ाम ली और मैडम मुझे सुनने को कहा, तब मेरा रिजल्ट बहुत ही काफ़ी अच्छा हुआ। काफ़ी मीन्स काफ़ी के जो मुझे नज़दीक से सुनाई नहीं देता था वो लंबे से सुनाई देता था। आपने मेरी बहुत कुछ सेवा की, सेवा ही कह सकता हूँ। भले प्रोफेशन है, मगर प्रोफेशन भी जो दिल से किया जाता है वो अलग बात है, वो हमेशा याद रहने वाली बात है। मैं हमेशा ये जो मेरा मशीन छूट गया और मेरे प्रैक्टिस में मुझे कोई दिक्कत नहीं आवे, मैं रोज़ बरोज़ की ज़िंदगी में सबके साथ अच्छी तरह से बात कर सकूँ, तो मैं ज़िंदगी भर आपका शुक्रिया अदा करने से हिचकिचाहट नहीं करूँगा। तो मैं शुक्रगुजार हूँ प्रवीण सुराना जी का, पूरा स्टाफ का। बिना मशीन बिना ऑपरेशन ठीक हो सकता है, ये तो जादू से कम नहीं है। तो ये हमेशा याद रखिए। मेरे साथ बहुत से पेशेंट थे, कोई न कोई आगे पीछे मिला नहीं अभी, पर फ़ायदा होता ही है। आपने मेरी इतनी बात सुनी, आप गौर कीजिए। Thank you very much.